एक पेसेंजर का टिकेट बूग किया है एक साथ और यदि आप उसमें से कोई एक बंदा का या फिर एक को छोड़कर आफ सारा टिकेट कैंसिल करना चाते हैं तो वो कैसे कर पाएंगे येस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि आई इंडी हिंदी टेक को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कि आज जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन वाले घंटी पे किलिक कर दे तकी नहीए बीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलताorous रहे है तो चले दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने ब्राउजर में चले जाए दोस्तों मैं आपको बता दू कि ये जानकारी मैं आपको अपने मुवाइल से दे रहा हूँ आप मुवाइल से भी डिकट को कैंसिल कर सकते हैं और साथ ही साथ आप लैप्टफ वगारा से भी कैंसिल कर सकते है तो सबसे पहले IRCTC के website पे हम चलते हैं तो यहाँ पर हमने IRCTC सर्च कर दिया उसके बाद IRCTC.co.in पे हम चलते हैं दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि यदि एक साथ आपने एक से ज़्यादा आदमी का टिकेट बुक किया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे ऐसे करके आपने भुक किया है और उसमें से चाहते हैं कि कोई एक पैसेंजर का हम टिकेट कैंसल करें या फिर एक को छोर कर सारा टिकेट कैंसल करें तो वो किस परकार से आप कर सकते हैं, यही मैं आपको बताने वाला हो तो यहां पर आप देख सकते है आयर सिटीजी के website open हो चुका है तो हमें यहां पर three dot पे click करके login हो जाना है तो चलिए हम यहां पर login क्लिक करते हैं और अपना user ID और password डाल के login हो जाते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आयर सिटीजी की नए वाला website में हम successful login हो चुके हैं यहां पर आप देख सकते हैं मेरा नाम लिखा हुआ आ रहा है दोस्तो आपको ticket cancel करने के लिए आपको कहा जाना होगा मैं आपको बताता हूँ क्लिक करना होगा उसके बाद तो चलिए हम यहां पर क्लिक करने के बाद आपका ticket यहां पर सो हो जाएगा हैं यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर मेरा ticket जो है सारा booked history सो हो रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि 2-3 ऐसे passenger है जिनका ticket आप एक सांथ बुक की हैं तो उसमें से एक ticket cancel करना है या फिर एक को छोड़कर सारा cancel करना है तो वह बता जिता हूँ आपको किस परकार से होगा तो आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ कि इसमें से अगर आपको कोई भी ticket cancel करना है तो ticket पर आपको सबसे पहले click करना होगा तो चलिए हम इस पर click करते हैं और click करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर passenger जो है 6 है यानि कि एक साथ 6 passenger का ticket book है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक साथ 6 passenger का ticket book है और सारा जो है count form है तो मैं आपको बताता हूँ कि यह 6 में से कोई एक कैसे cancel होगा तो सबसे पहले यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर जो दीख रहा है छोटे से 3 dot इस पर आपको click करना है तो इस पर आप click करोगे तो इसके बाद यहाँ पर cancel ticket लिखा हुआ आ रहा है तो इस पर हमें click करना है चलें cancel ticket पर हम click करते हैं और cancel ticket पर click करके Just आपको slide करना है और यहां पर आप देख सकते हैं कि passenger का सारा नाम सो हो रहा है छे messenger का ticket हमने एक साथ book किया था तो यह सारा जो है यहां पर सो हो रहा है तो हमें क्या करना है कि अगर cancel करना है to तो इसमें से Select का hier Option आती है, यजी सारे पैसेंजर के साइड में आप देख सकते हैं, पैसेंजर नेम के साइड में यजी मार्क करने का आती है. यिदि जिसका भी टिकट यहां पर कैंसल करना है, आपको अपको टिकाउट करना है इस तरह से आपको टिकाम करना है, और यहां पर just slide करके नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहां पर cancel ticket लिखा हुआ है इस पर आपको click करना है एक वार reconformation खुझेगा फिर आपको done कर देना है और उसके बाद आपका ticket cancel हो जाएगा दोस्तों जादी आप एक ticket cancel करना चाहते हैं तो इसे छोड़ देते हैं और बाकी को आपको tick out कर देना है जितने भी ticket है उस हारा को tick out कर देना है और tick out करके last में जो यहां पर cancel है वो button दबा देना है अब जैसी यह दबायेगा sara ticket cancel हो जाएगा जितने आपने टिक out किया है जिसे आपने tick out नहीं किया है तो टिकेट कैंसिल नहीं होगा दोस्तों आपको इस परकार से छे टिकेट में से आप चाहे तो एक टिकेट को रख सकते हैं या फिर एक टिकेट को कैंसिल कर सकते हैं या फिर दो टिकेट कैंसिल कर सकते हैं चाहे तो एक को छोड़कर सारा टिकेट कैंसिल कर सकते हैं अब दोस देख सकते हैं कि मैं तो इतना चाहे उसना आप कैंसल कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लेकर और इससे जुरी कोई भी सवाल हो तो आप बेहिचा कॉमेंट करें और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले देने वाद